ये कहानी है एक ऐसे शक्स की जो दुकान पर अपने पिता जी के जन्म दिन के लिए केक खरीदने जाता है लेकिन जैसे ही वो कैश काउंटर पर आता है तो उससे पता चलता है कि उसका बिल टोटल 500 रुपिय हुआ है जब वो कैशियर को कैश पे करता है तब कैशियर बताता है कि सर ये तो सिर्फ 220 रुपिय है और आपका बिल टो 500 रुपिय हुआ है वो थोड़ा नर्वस हो जाता है और अपनी जेब टटोलने लगता है वो शक्स जवाब देता है सर मेरे पास तो सिर्फ इतने ही रुपिय है तब कैशियर कहता है कि आप इन में से कोई एक सामान को कम कर लीजिए तब जवाब देता है कि ये सामान रख लीजिए और हमें सिर्फ केक दे दीजिए तब उसे पता चलता है कि उस केक की कीमत 220 फिर वो शक्स कहता है कि ठीक है केक रख लीजिए और बाखी का सामान दे दीजिए ठीक उसी के बाजों में खड़ा हुआ उसका बेटा कहता है कि पापा जी आज दादा जी का जन्म दिने केक लेना बहुत ज़रूरी है अगर नहीं लिए तो वो नाराज हो जाएगे बाप अपने बेटे की बात को नजर अंदास करते हुए चुपचाप वही सामान लेकर दुकान से बाहर निकल जाता है जैसे ही दोनों बाप बेटे शौप से बाहर निकलते है एक शक्स उन्हें पीछे से आवाज देता है जब वो पीछे मुल कर देखते है तो एक शक्स केक का डिबा उनके हाथ में धमा देता है दोनों बाप बेटे केक देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और उससे पूछने लगते हैं कि भाई तुमने ये क्यूं किया तब वो उन्हें बताता है कि जब मैं छोटा था तब मैं और मेरे पिता जी इसी शौप में खाना खरीदने के लिए आये थी लेकिन हमारे पास उतने पैसे नहीं थे उस वक्त एक शक्समें हमारी मदद की थी और उसने मुझे ये लेटर दिया और कहा कि आगे जाकर तुम भी किसी की मदद करना और उसे ये लेटर फॉरवर्ड करना उसकी इसी बात ने मेरी जिन्दगी बदल दिया और आज मैं उसी की कई वी बात को फॉलो ये सुनके दोनों बाग बेटे बहुत खुश हुआ उसका शुक्री आदा किया और वहां से चल दिये जब वो घर पहुचे तो उन्होंने खुशी-खुशी दादा जी को केक दिया और उनके बिर्टे की विश की केक देखकर दादा जी ने कहा कि बेटा इतना महगा केक कैसे लिया तब बेटे ने एक सास में पूरी के पूरी दास्ता बाप को सुना लिए और बाप के हाथ में वो लेटर दिया जो उस इंसान ने उसे दिया था जैसे ही बाप ने वो लेटर देखा उसे उसके पुराने दिन ही आदा गए कि वो खुद वही शक्स था जिसने उस गरीब लड़के की मदद की भी उसे बहुत खुशी हुई कि जो काम उसने कई बड़ सो पहले किसी और के लिए किया था आज उसी का कट्ड़ा उसे मिला है तो दोस्तों इस कहानिसाय में यही सबख मिलता है कि अगर आज हम किसी की मदद करें तो एक ना एक दिन उपर वाला हमें उसका फल्ग ज़रूँ